तेरे बिना ना सांस लूं, तेरे बिना ना मैं जीऊं, तेरे बिना ना एक पल भी रह।
तो दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या फिर किसी के भी फोटो के साथ इस तरह का ट्रेंडिंग स्टेटस वीडियो एडिट करना चाहते हो, बनाना चाहते हो, तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी बकवास के आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल Technical Ghannu में। और दोस्तों अगर अभी तक आप मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा। यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, क्योंकि हमेशा मैं आप लोगों से वहां पर बात करता ही रहता हूं और आपके पास जो मटेरियल नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गया हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster. तो वो आप लोगों को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा या फिर नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा क्रिएट न्यू का, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिक्सटीन बाय नाइन वाले रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को इमेज पर क्लिक कर लेना है एंड ब्लैक कलर के बैकग्राउंड इमेज को यहाँ पर ऐड कर लेना है। उसके बाद ऊपर से कट कर देना है। बैकग्राउंड इमेज पर क्लिक करके सबसे पहले इसके ड्यूरेशन को यहाँ पर आप लोग को बढ़ा देना है। दोस्तों आप जितनी देर तक का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उतने देर तक अपने बैकग्राउंड इमेज की ड्यूरेशन को बढ़ा लीजिएगा। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है, शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों इस स्टेटस वीडियो में आप अपना जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। साथ ही आप लोगों को एक बात का ध्यान भी रखना होगा, आप जिस भी फोटो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड कीजिएगा, सेट कीजिएगा, उस फोटो के बैकग्राउंड को पहले ही रिमूव करके रख लेना है। दोस्तों अगर आपको अपने फ़ोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करना नहीं आता है तो इस पर मैं एक फुल वीडियो बना दिया और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग उस वीडियो को भी जा कर के देख लीजिएगा और अपने फ़ोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करके यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद सबसे पहले आप लोग को अपने फ़ोटो को यहाँ पर रखना है, यहाँ पर कुछ इस प्रकार से अपने फ़ोटो के साइज को यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा बढ़ा लेना है अपने तरीके से। और उसके बाद सिंपली अपने फ़ोटो के ड्यूरेशन को आप लोग को फुल कर देना है जितनी देर तक का बैकग्राउंड इमेज है उतनी देर तक। उसके बाद थ्री डॉट पर क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेना है और इसके डुप्लीकेट को आप लोग को यहाँ पर रख देना है, यहाँ पर, यहाँ पर। और यहाँ पर रखने के बाद सिंपली इसके साइज को यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा बढ़ा देना है कुछ इस प्रकार से।
और थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नीचे चले आना है आप लोग को अल्फा ओपासिटी वाले ऑप्शन पर और इसकी ओपासिटी को यहाँ पर कम कर देना है। दोस्तों यहाँ पर मैं इसकी ओपासिटी को रख लेता हूँ फोर्टी परसेंट पर, आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा। उसके बाद सिंपली आप लोग को ऊपर से सही कर देना है। इस वाले फोटो पर क्लिक करके इसको आप लोग को यहाँ पर रखना है, यहाँ पर। उसके बाद सिंपली आप लोग को तत्काल ऊपर से सही कर देना है, शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक बना बनाया हुआ टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, जिसको मैं खुद से बनाया हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद सबसे पहले इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस पर टैप करके इसको फुल स्क्रीन कर देना है। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक करके इसके साउंड पर क्लिक करके इस पर टैप करके इसके साउंड को यहाँ पर म्यूट कर देना है। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक करके आप लोग को नीचे चले आना है यहाँ से इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और स्क्रीन को सेलेक्ट करके यहाँ से आप लोग को बैक चले आना है और इसके एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नीचे चले आना है आप लोग को इसके एच यू ई हुई वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को अपने कपड़े के कलर के हिसाब से यहाँ पर इसको मैच कर लेना है, अपने कपड़े के कलर के हिसाब से जो कलर आपको अच्छा लगे। उसके बाद सिंपली आप लोग को ऊपर से सही कर देना है। सिंपली आप लोग को अपने फ़ोटो पर क्लिक कर लेना है और फोटो पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को अपने फ़ोटो को यहाँ पर रखना है, यहाँ पर, यहाँ पर एंड यहाँ पर रखने के बाद सिंपली आप लोग को यहाँ से शुरुआत में आ जाना है। चाबी पर क्लिक करके थोड़ा सा आगे आ जाना है, थोड़ा सा, थोड़ा सा, कुछ इतना अपने हिसाब से। उसके बाद सिंपली आप लोग को प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है, शुरुआत में आ जाना है एंड अपने इस वाले फ़ोटो को खींच करके यहाँ पर आप लोग को इस साइड में यहाँ पर, यहाँ पर रख देना है, यहाँ पर, यहाँ पर। उसके बाद सिंपली आप लोग को लास्ट में चले जाना है, पूरे लास्ट में। और लास्ट में जाने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को अपने फ़ोटो को खींच करके यहाँ पर आप लोग को बीच में पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है, कुछ इस प्रकार से। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। आप लोग को नीचे वाले फ़ोटो पर, इस वाले फ़ोटो पर क्लिक करना है, इसको भी यहाँ पर आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है, पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इन एनिमेशन का ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को स्लाइड लेफ्ट को सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर नीचे में टू को सेलेक्ट कर देना है, टू को। और उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को यहाँ पर थोड़ा सा आगे आ जाना है, कुछ इतना, और इसको दबा करके खींच करके आप लोग को यहाँ पर रख देना है, यहाँ पर, यहाँ पर। और यहाँ पर रखने के बाद सिंपली आप लोग को ऊपर से सही कर देना है, शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है।
और दोस्तों यहाँ पर मैं एक लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा, या फिर नहीं तो अगर आप किसी दूसरे लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, तो उस वाले लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों आप लोग को एक बात का ध्यान भी रखना होगा, आप जिस भी लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड कीजिएगा, सेट कीजिएगा, उस लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो का जो बैकग्राउंड होना चाहिए वो ब्लैक ही होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को अपने लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आप लोग को नीचे चले आना है, यहाँ से ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर स्क्रीन को सेलेक्ट करके यहाँ पर इसके साइज को आप लोग को थोड़ा सा कम कर देना है और इसको यहाँ पर रख देना है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। और यहाँ पर रखने के बाद सिंपली आप लोग को ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक करके सिंपली आप लोग को इसके साइज को आप लोग आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है, पूरे अच्छे तरीके से। और नीचे चले आना आप लोग को यहाँ पर इसके एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर, और फिर से नीचे चले आना इसके हुई वाले ऑप्शन पर, और इसके भी कलर को आप लोग को अपने कपड़े के कलर के हिसाब से यहाँ पर मैच कर लेना है, मैच पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद इसके भी साइज को यहाँ पर आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है, शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर इस वाले टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद सबसे पहले इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस पर टैप करके इसको भी फुल स्क्रीन कर देना है, ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक करके इसके साउंड पर क्लिक करके इस पर टैप करके इसके साउंड को भी यहाँ पर म्यूट कर देना है, ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक करके आप लोग को नीचे चले आना है इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर, और स्क्रीन को सेलेक्ट करके सिंपली आप लोग को यहाँ से बैक चले आना है। और इसके एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर भी आप लोग को नीचे चले आना है हुई वाले ऑप्शन पर, और इसके भी कलर को आप लोग को यहाँ पर अपने कपड़े के कलर के हिसाब से यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मैच कर लेना है, मैच। उसके बाद ऊपर से सही कर लेना है। और सही करने के बाद फाइनली आपका स्टेटस वीडियो बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
तेरे बिना ना सांस लूं, तेरे बिना ना मैं जीऊं, तेरे बिना ना एक।
उसके बाद इस स्टेटस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करने के लिए आप लोग को शेयर वाले आइकन पर क्लिक कर देना है एंड क्वालिटी में 720p या फिर नहीं तो 1080p को सेलेक्ट कर लेना है। फ्रेम रेट में 30 को सेलेक्ट करके इसको यहाँ पर अपने हिसाब से रखना है और सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को कुछ देर वेट कर लेना है। कुछ देर के बाद आपका ये वीडियो एक्सपर्ट होकर के आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। उसके बाद आपका मन जहाँ पर होता है वहाँ पर इस वीडियो को शेयर कीजिए, जहाँ पर स्टेटस में मन होता है वहाँ पर स्टेटस में इस वीडियो को लगा लीजिए।
तो दोस्तों I hope कि आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and editing से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता ही रहता हूँ। और दोस्तों अगर आप भी मुझसे बात करना चाहते हो या फिर आपको Editing से रिलेटेड किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो, डाउट हो, तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपके मैसेज को पढ़ करके आपको जरूर से जरूर Reply दे दूंगा। दोस्तों Instagram का यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, किसी और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।